दोस्तों क्या आपको पता है मोबल टावर रेंज एरिया कैसे कवर करते हैं? अब आप मेंसे 90% लोग सर्कुलर कहेंगे लेकिन ना तो रेंज एरिया सर्कुलर होता है और ना ही स्क्वेयर क्योंकि अगर एरिया सर्कुलर रहा तो बीच में ओवरलैपिंग हो सकती है या फिर बीच का एरिया छूट सकता है और रेंज एरिया अगर स्क्वेयर रहा तो भी कॉर्णर का पार्ट छूट सकता है इसलिए किसी भी सेलफ़न टावर का रेंज एरिया हेक्जागनल होता है जो ग्रामिन के मुकाबले अर्बन एरिया में बहुत जादा डेंस होता है इससे तरह के इंट्रेस्टिंग फैक्ट डेली जानने के लिए इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब कीजिए